आज की इस वीडियो में हम लोग ETHER functional group के बारे में पढ़ेंगे कि ETHER फंक्शनल जो ग्रुप है उसका जनरल फार्मूला क्या होता है, उसके आईयूपैक नेम लिखने का तरीका क्या है, कॉमन नेम कैसे लिखते हैं और इसका स्ट्रक्चर फार्मूला कैसे बनाया जाता है, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग ईथर की बात करें तो ईथर को हम लोग ईथर या इसको एल्कॉक्सी एल्केन भी कहा जाता है। ईथर का यहाँ पे दो नाम है, एक ईथर या इसे हम लोग एल्कॉक्सी एल्केन कहते हैं। इसका FUNCTIONAL GROUP होता है या इसका जो पहचान होता है वो होता है बॉन्ड ओ बॉन्ड। इसमें अल्काइल समूह लगा करके हम लोग जोड़ते हैं R bond O bond R, या इसे आर का होल ट्वाइस ओ करके भी हम लोग लिख सकते हैं। तो इसका जो ये तीन तरीके से इसका FUNCTIONAL GROUP दिया हुआ रहता है, ये ईथर का FUNCTIONAL GROUP है। अब यहाँ पे जनरल वे से हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि ईथर को कैसे बनाया जाता है। तो जैसे हम लोग पढ़ लिए हैं अल्कोहल पढ़े तो अल्कोहल का पहचान क्या होता था, R O H. R O H को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं अल्कोहल। इसको हम लोग क्या कहते हैं, अल्कोहल कहते हैं। तो अल्कोहल में यहाँ पे क्या है हमारा हाइड्रोजन है, तो ये क्या किया जाता है, R bond O bond H रहता है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन को हटा करके, हाइड्रोजन को हटा करके इसके जगह पे अल्काइल समूह लगा दिया जाता है। इसके जगह पे अल्काइल समूह लगा दिया जाता है आर, तो ये बन जाता है हमारा ईथर, या इसे हम लोग कहते हैं एल्कॉक्सी एल्केन कहा जाता है। तो यही है, ये जनरल वे से हो गया कि इसको कैसे बनाया जाता है। तो जो आर ओ एच जो हमारा एल्कोहल समूह होता है, उस एल्कोहल समूह में जो हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ रहता है, तो उस हाइड्रोजन को हटा करके उसके जगह पे अल्काइल समूह लगा दिया जाता है आर, तब ईथर का निर्माण होता है। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं ईथर का जनरल फार्मूला क्या होगा। तो ईथर का जनरल फार्मूला आप लोग अनुमान लगा लिए होंगे कि क्या होगा। यहाँ पर भी अल्काइल समूह, यहाँ पर भी अल्काइल समूह, दोनों तरफ अल्काइल समूह रहेंगे और बीच में ऑक्सीजन रहेंगे। तो यहाँ पे क्या होंगे, C N H two N plus one bond O bond C N H two N plus one, या इसे हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं general formula C N H two N plus one का होल ट्वाइस ओ। और ये जो है ये सभी ईथर के लिए ये जनरल फार्मूला लागू नहीं होता है। तो कौन से ईथर में हम लोग होल ट्वाइस करके लिख लेते हैं, इस लिखेंगे उसको हम लोग आगे देखेंगे कि किस प्रकार के ईथर होगा जिसमें हम लोग C N H two N plus one को होल ट्वाइस करके लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे इसका जनरल फार्मूला हो गया C N H two N plus one bond O bond C N H two N plus one. अब यहाँ पे इसका आईयूपैक नेम की बात की जाए तो यहाँ पे आईयूपैक नेम जो लिखने का तरीका होता है, इसका आईयूपैक नेम लिखने का तरीका होता है number of carbon plus oxy. यहाँ पे ध्यान देना है, number of carbon plus oxy. यहाँ पे दो अल्काइल समूह जुड़े हुए हैं तो एक नंबर ऑफ कार्बन में हम लोग ऑक्सी लगाते हैं, फिर number of carbon plus number of carbon plus A N E, यानी आप लोग को ध्यान में रखना है, इस साइड के नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी जोड़ेंगे और इस साइड के नंबर ऑफ कार्बन में ए एन ई जोड़ेंगे, अर्थात ये हो गया एल्कॉक्सी और ये हो गया एल्केन। ये हमारा क्या हो गया, इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं एल्कॉक्सी हो गया, ये ऑक्सीजन वाला, और इधर वाला हो गया हमारा एल्केन, इसीलिए हम लोग इसे क्या बोलते हैं, एल्कॉक्सी एल्केन कहते हैं। और यहाँ पे कॉमन नेम जो लिखने का तरीका है, इसका कॉमन नेम लिखने का तरीका है number of carbon plus Y L plus ether. Common name में हम लोग number of carbon plus Y L plus ether, उसके कॉमन नेम लिखने के लिए उसके नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल जोड़ करके ईथर लिख देते हैं। इसमें जो एन का मान होता है, एन का मान एक से चलता है, एक दो तीन चार पाँच डॉट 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 आप जहाँ तक ले रख करके बना लीजिए। तो अब यहाँ पे अब इसमें हम लोग ये है कि यहाँ पे इसका जनरल फार्मूला देख लिए, आईयूपैक नेम कैसे लिखेंगे, इसके लिखने के तरीका को भी देख लिए कि इसके आईयूपैक नेम में क्या जोड़ा जाता है। तो इधर के नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी जोड़ेंगे, क्योंकि दो अल्काइल समूह है तो इधर वाले अल्काइल समूह के नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी जोड़ेंगे और इधर के अल्काइल समूह के नंबर ऑफ कार्बन में ए एन ई जोड़ेंगे। बस सिंपल सी इतनी चीज़ याद रखना है आप लोगों को। और कॉमन नेम के लिए नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल जोड़ करके ईथर लिखना है। इसमें एन का मान एक दो तीन चार पाँच से चलेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो ईथर होता है हमारा, वो ईथर दो प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पे समझ लेते हैं ईथर जो होते हैं हमारे दो प्रकार के होते हैं। तो एक जो ईथर होता है, एक नंबर में हम लोग जो ईथर देखेंगे, फर्स्ट जो ईथर होता है, फर्स्ट ईथर को हम लोग सरल ईथर या सममित ईथर कहते हैं। एक जो होता है सरल ईथर या इसे हम लोग सममित ईथर कहेंगे, सरल ईथर या सममित ईथर बोलेंगे। एक जो होगा हमारा सरल ईथर या सममित ईथर, जिसे हम लोग बोलते हैं सिंपल, सिंपल ईथर, और यहाँ पे सममित है तो ये हो जाता है सिमेट्रिकल, यहाँ पे हो जाएंगे सिमेट्रिकल ईथर। तो एक होते हैं सिंपल ईथर और दूसरा यानी कि या इसे हम लोग सिंपल ईथर कहेंगे या सिमेट्रिकल ईथर कहेंगे। तो फर्स्ट तो ये हो गया सरल ईथर या सममित ईथर, और सेकेंड जो होता है तो पहले हम लोग ये सरल ईथर या सममित ईथर को देख लेते हैं कि ये सरल ईथर सममित ईथर होता क्या है। तो सरल ईथर तब होंगे जब यहाँ पे आर बॉन्ड ओ आर रहेंगे। अर्थात आर बॉन्ड ओ आर का मतलब है जब दोनों तरफ अल्काइल समूह में नंबर ऑफ कार्बन समान होंगे तो उसे हम लोग सरल ईथर या सममित ईथर कहेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप लोग को ध्यान में रखना है। सरल ईथर तब कहलाएंगे जब ऑक्सीजन के इसमें है कि ऑक्सीजन के दोनों तरफ अल्काइल समूह जुड़े हैं, तो जब दोनों ही अल्काइल समूह में एन का मान, जो यहाँ पे एन है C N H two N plus one, दोनों तरफ एन का मान समान हो, अर्थात दोनों तरफ अगर कार्बन की संख्या बराबर हो तब इसे हम लोग क्या कहेंगे, सरल ईथर या सममित ईथर। जैसे यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, जैसे इसका जनरल फार्मूला कितना है, जनरल फार्मूला है C N H two N plus one bond O bond C N H two N plus one. तो यहाँ पे एन बराबर हम एक रखते हैं, इसमें एन बराबर एक रखेंगे तो ये एन बराबर इसमें भी रखाएगा और एन बराबर एक इसमें भी, दोनों में समान नंबर ऑफ कार्बन होंगे। तो यहाँ पे सी वन हो जाएंगे, H two into one plus one हो जाएंगे, बॉन्ड ओ बॉन्ड, फिर यहाँ पे C one H two into one plus one हो जाएंगे। तो इसका मोलिक्यूलर फार्मूला बनेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे इसका जो मोलिक्यूलर फार्मूला बनेगा वो हो जाएंगे कितना, C H three bond O bond C H three, अर्थात दोनों तरफ नंबर ऑफ कार्बन बराबर है। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं सी एच थ्री का होल ट्वाइस ओ। तो यहाँ पर जो हम जनरल फार्मूला लिखे हैं C N H two N plus one का होल ट्वाइस वो ओ, तो ये किसके लिए लिख सकते हैं हम लोग, ये सरल ईथर के लिए लिख सकते हैं। अगर ये सरल ईथर नहीं है तो सी यहाँ पे C N H two N plus one का होल ट्वाइस, अर्थात यहाँ पे जो है अल्काइल समूह का जो होल ट्वाइस करके लिखे, अल्काइल समूह को होल ट्वाइस करके नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ पे इसका मोलिक्यूलर फार्मूला हो गया सी एच थ्री का होल ट्वाइस ओ। अब यहाँ पे इसका आयुपेक नेम लिखना है, तो देखिए यहाँ पे इसका हम लोग आयुपेक नेम भी लिख लेते हैं। तो आयुपेक नेम के लिए कि इधर वाले के नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी लगाना है, तो इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, एक, तो एक नंबर ऑफ कार्बन पे हो जाते हैं मेथ, और इसके साथ क्या लगा देना है यहाँ पे, इसके साथ ऑक्सी लगा देना है। ये चीज़ आप लोग को ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे हो गया मेथ और यहाँ पे लगा देंगे ऑक्सी, तो इसका आयुपेक नेम हो गया मेथॉक्सी। फिर number of carbon plus A N E, अर्थात इस साइड जो नंबर ऑफ कार्बन होंगे, ये यहाँ पे जो इस साइड जो नंबर ऑफ कार्बन होंगे इसके साथ हमको ए एन ई लगाना है। तो एक है नंबर ऑफ कार्बन तो एक हो जाएंगे यहाँ पे मेथ, और उसके बाद यहाँ पे लगा देंगे ए एन ई, तो यहाँ पे ये हो गया मेथॉक्सी मेथेन, यहाँ पे क्या हो गया मेथॉक्सी मेथेन। अब यहाँ पे इसका मोलिक्यूलर फार्मूला है सी एच थ्री का होल ट्वाइस ओ, अर्थात सी एच थ्री कितने बार है, दो बार, तो इसका कॉमन नेम लिखना है। कॉमन नेम का मतलब होता है सामान्य नाम, एक जैसे नाम को ही लिखना है। तो यहाँ पे सी एच थ्री का होल ट्वाइस, अर्थात कॉमन नेम के लिए भी सब लोग का सब कार्बन को एक साथ लिखते हैं, तो सी एच थ्री कितने बार है यहाँ पे, दो बार है। तो एक ही चीज अगर दो बार जुड़ा हुआ हो तो उसे हम लोग डाई कहते हैं। तो यहाँ पे सी एच थ्री कितने बार जुड़े हैं, दो बार जुड़े हैं। तो दो बार जुड़े हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, डाई। और एगो कार्बन पे नाम क्या होता है, मेथ। तो यहाँ पे हो जाएंगे डाई मेथ। और इसमें क्या जोड़ना है हमको, वाई एल जोड़ना है। तो यहाँ पे ये हो जाएंगे वाई एल डाई मिथाइल। उसके बाद लिखना है ईथर, तो यहाँ पे हो जाएंगे ईथर। तो यहाँ पे ये हो गया कॉमन नेम डाई मिथाइल ईथर हो गया इसका कॉमन नेम। अब इसका हम लोग स्ट्रक्चर फार्मूला भी देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर फार्मूला कैसे बनेगा। तो यहाँ पर देखिए इसका स्ट्रक्चर फार्मूला भी हम बनाते हैं। यहाँ पे हम लोग इसका एस एफ बनाएंगे। तो यहाँ पे इधर एक कार्बन है तो एक कार्बन यहाँ पे लगा देंगे, बॉन्ड यहाँ पे ओ है तो फिर यहाँ पे ओ लगा देंगे, फिर बॉन्ड, फिर यहाँ पे एक कार्बन है तो कार्बन लगा देंगे। इसमें एक बॉन्ड है ऑलरेडी, तीन गो हाइड्रोजन लगा देंगे तो यहाँ पे तीन गो हाइड्रोजन लग गया। इसमें भी एक बॉन्ड है, तीन गो हाइड्रोजन लगा देंगे, इसके साथ भी चार गो बॉन्ड पूर गया। तो ये हो गया C S three whole twice O का स्ट्रक्चर फार्मूला। ये हो गया आईयूपेक नेम मेथॉक्सीमेथेन, ये हो गया कॉमन नेम डाइमिथाइल ईथर। अब यहाँ पे हम लोग एक और एन बराबर दो रख के देख लेते हैं बना करके। तो देखिए यहाँ पे एन बराबर दो रखते हैं, सरल ईथर ही बनाते हैं, यहाँ पे एन बराबर दो रखते हैं। तो इसका जनरल फार्मूला कितना है, जनरल फार्मूला है C N H two N plus one bond O bond C N H two N plus one. इसमें भी एन बराबर दो रखेंगे, इसमें भी एन बराबर दो रखेंगे, क्योंकि ये सरल ईथर है, सममित ईथर है। तो सममित ईथर में दोनों अल्काइल समूह में आर का मान बराबर चलेंगे। तो जिसमें भी आर का मान बराबर हो दोनों तरफ अल्काइल समूह में, वो हमारा सरल ईथर सममित ईथर कहलाएगा। तो यहाँ पे जब रखेंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट इसका मोलिक्यूलर फार्मूला हम लिख रहे हैं। तो जब ये जनरल फार्मूला में दो रखेंगे, एन बराबर दो मान रखेंगे, तो ये आ जाएंगे C two H five bond O और फिर यहाँ पे bond C two H five आ जाएंगे। जब यहाँ पे आप लोग एन बराबर दो रख करके हल करेंगे तो, तो अब इसको हम लोग यहाँ पर जो मोलिक्यूलर फार्मूला आया है, इस मोलिक्यूलर फार्मूला को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस ओ करके भी हम लोग लिख सकते हैं, सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस ओ। अब इसका हम लोग आईयूपेक नेम लिखेंगे। तो आईयूपेक नेम लिखने के लिए इसका आईयूपेक नेम का तरीका क्या है, यहाँ पर देखिए आईयूपेक नेम लिखने का तरीका है number of carbon plus oxy, अर्थात इस साइड के नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी लगाना है। तो इधर कितने नंबर ऑफ कार्बन हो गए, यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन दो हो गए, तो दो पे होता है एथ, इसके साथ लगाना है ऑक्सी, तो ये हो गया इथॉक्सी। फिर इधर वाले के नंबर ऑफ कार्बन में ए एन ई जोड़ना है, तो इधर वाले के नंबर ऑफ कार्बन में हम लोग क्या जोड़ देंगे, ए एन ई जोड़ेंगे। तो इधर कितने नंबर ऑफ कार्बन है, दो है, तो दो है तो यहाँ पे हो जाएंगे एथ और इसके साथ जोड़ देंगे ए एन ई, इसका आईयूपेक नेम हो गया इथॉक्सी इथेन। अब यहाँ पे इसका कॉमन नेम लिखेंगे, तो कॉमन नेम लिखने के लिए यहाँ पर देखिए इधर कितने नंबर ऑफ कार्बन है, सी टू एच फाइव दो नंबर ऑफ कार्बन है और ये कितने बार जुड़े हुए हैं, दो बार जुड़े हुए, अर्थात एक ही चीज है मगर कितने जगहों पे जुड़े हैं, दो जगहों पे जुड़ा है, तो मगर है एक ही चीज और जगह कितने जगह है, दो जगह है। तो इसका हम लोग जगह दर्शाएंगे कि ये दो जगह जुड़ा हुआ है, लेकिन नाम एक ही लिखते हैं। जैसे एक ही डॉक्टर रहता है, दो जगहों पे बैठता है, तो नाम एक ही रहता है लेकिन उसका जगह दर्शाया जाता है कि ये डॉक्टर दो जगह पे बैठते हैं। सेम वैसे ही यहाँ पर C two H five, C two H five दो जगह पे है, नाम एक ही होगा इथाइल इथाइल, लेकिन यहाँ पे जगह दर्शाया जाएगा कि ये दो जगह पे है। तो ये सी टू एच फाइव कितने जगह पे है, दो जगह पे है। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे डाई और दो गो कार्बन का नाम होता है ईथ, और इसके साथ हम लोग को जोड़ना है कॉमन नेम में, यहाँ पे देख सकते हैं वाई एल जोड़ना है, तो वहाँ पे यहाँ पे हम लोग जोड़ देंगे वाई एल। तो यहाँ पे हो गया डाई इथाइल, डाई का मतलब हो गया दो जगह पे, इथाइल का मतलब हो गया दो कार्बन। उसके बाद यहाँ पे हम लोग को लिखना है ईथर, ईथर का मतलब हो गया ईथर के साथ इथाइल जुड़ा हुआ है, दोनों जगहों पे इथाइल है, क्योंकि ईथर में दो अल्काइल समूह होंगे और दोनों अल्काइल समूह में क्या होंगे, इथाइल ही जुड़ा हुआ होगा। तो इसका कॉमन नेम हो गया डाई इथाइल ईथर। अब इसका हम लोग स्ट्रक्चर फार्मूला देख लेते हैं। तो स्ट्रक्चर फार्मूला भी इसका अब सिंपल है। स्ट्रक्चर फार्मूला के लिए यहाँ पे इधर कितने कार्बन है, दो कार्बन है, तो यहाँ पे हम लोग दो कार्बन पहले लगा लेंगे, फिर बॉन्ड, फिर यहाँ पे बॉन्ड, फिर इस साइड भी दो कार्बन है, दो कार्बन लगा लिए, इसके साथ एक है तो यहाँ पे दो हो गया, ये तीन है, ये चार हो गया, ये कार्बन के साथ ऑलरेडी दो गो बॉन्ड है, यहाँ पे एक लगा देंगे तीन, एक यहाँ पे लगा दिए चार, ऑक्सीजन के साथ तो ऑलरेडी दो गो बॉन्ड है, इसके साथ दो गो बॉन्ड है, यहाँ पे हो गया तीन, यहाँ पे हो गया चार, एक दो तीन चार। इधर कितने कार्बन थे, दो कार्बन, तो दो कार्बन हो गए। इधर पांच हाइड्रोजन थे तो यहाँ पे पांच हाइड्रोजन हो गए, एक दो तीन चार पाँच। इस साइड भी सेम वही है, दो गो कार्बन, दो गो कार्बन, पांच गो हाइड्रोजन, तो पांच गो हाइड्रोजन। तो यहाँ पे ये इसका निकल गया स्ट्रक्चर फार्मूला। तो ये सममित अगर ईथर रहे तो सममित ईथर का इस तरीके से हम लोग आईयूपैक नेम और कॉमन नेम लिखते हैं। अब यहाँ पे है कि अब दूसरा जो है, दूसरा क्या होता है, तो चलिए दूसरा को भी हम लोग देख लेते हैं। फर्स्ट वाले तो देख लिए कि फर्स्ट वाले सममित ईथर होंगे और सममित ईथर में दोनों तरफ अल्काइल समूह बराबर रहेंगे। तो यहाँ पे हम लोग देख लिए दोनों तरफ अल्काइल समूह क्या थे, यहाँ पे बराबर थे, तो जिसमें दोनों तरफ अल्काइल समूह बराबर रहेंगे आर ओ आर के रूप में, तो इसे हम लोग सरल ईथर या सममित ईथर कहेंगे। अब दूसरा क्या है, तो यहाँ पे देखिए दूसरा हम लोग देख लेते हैं। दूसरा को हम लोग बोलते हैं मिश्रित ईथर बोलते हैं। दूसरा बोला जाता है मिश्रित ईथर। दूसरा को हम लोग बोलेंगे मिश्रित ईथर, या दूसरा होता है मिश्रित ईथर या असममित ईथर या असममित ईथर, असममित ईथर। तो इसका इंग्लिश में हम लोग लिख सकते हैं मिक्सचर, मिक्स्ड बोल सकते हैं, मिक्स्ड ईथर।
और यहाँ पे क्या था, सिमेट्रिकल था, तो ये अब हो जाएंगे अनसिमेट्रिकल। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे अब अनसिमेट्रिकल, अनसिमेट्रिकल ईथर, अनसिमेट्रिकल ईथर हो गए यहाँ पे। तो यहाँ पे अब दूसरा जो ईथर होंगे मिश्रित या असममित ईथर होंगे। तब मिश्रित या असममित ईथर कब कहेंगे, तो यहाँ पर देखिए असममित या मिश्रित ईथर पहचाने का सिंपल तरीका है R bond O bond R dash. यहाँ पे देखिए R bond O bond R dash, R dash का मतलब है कि इधर का अल्काइल समूह और ये अल्काइल समूह का जो कार्बन की संख्या होगा वह बराबर नहीं होगा। जब दोनों तरफ कार्बन की संख्या बराबर नहीं हो तो उसे मिश्रित ईथर या असममित ईथर कहेंगे। ये चीज आप लोग को ध्यान में रखना है। दोनों तरफ का दोनों अल्काइल समूह में कार्बन की संख्या बराबर नहीं होनी चाहिए, तब उसे हम लोग सममित अब सॉरी असममित या मिश्रित ईथर कहेंगे। जैसे यहाँ पे इसका जो जनरल फार्मूला है, इस अल्काइल समूह के लिए भी जनरल फार्मूला होंगे C N H two N plus one bond O bond, यहाँ पे C N H two N plus one. अब इस अल्काइल समूह में हम एन बराबर एक रखते हैं, तो इस अल्काइल समूह में हम एन का मान एक नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये मिश्रित ईथर असममित ईथर है। इसमें एन का मान एक छुड़ा करके जितना रख सकते हैं आप, दो रखिए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितना ही हो सकते हैं। तो यहाँ पे एन बराबर एक है तो हम यहाँ पे एन बराबर दो मान रख रहे हैं। तो इसका जो मोलिक्यूलर फार्मूला बनेगा इसमें एन बराबर एक रख के कैलकुलेशन करेंगे तो ये आ जाएंगे C S three bond O bond, इसमें एन बराबर दो रख के हल करेंगे तो ये आ जाएंगे सी टू एच फाइव। अब यहाँ पर दोनों को हम लोग होल ट्वाइस करके नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पर दोनों में नंबर ऑफ कार्बन समान नहीं है, ये एक जैसे नहीं है। यहाँ पे एक में इसमें एक कार्बन है, इसमें दो कार्बन है, तो इसको हम लोग होल ट्वाइस करके नहीं लिख सकते। तो जिसमें ईथर में अगर होल ट्वाइस करके दिया रहे तो उससे भी हम लोग पहचान सकते हैं कि वह सरल ईथर या सममित ईथर है। तो यहाँ पर मिश्रित ईथर में क्या होंगे, दोनों तरफ दोनों तरफ जो अल्काइल समूह है उसमें कार्बन की संख्या अलग होंगे, अर्थात जो एन का मान है वो एन का मान भिन्न भिन्न होंगे, अलग अलग होंगे। तब यहाँ पे हम लोग आईयूपैक नेम लिखेंगे तो आईयूपैक नेम लिखने का बस वही रूल है जो हम लोग पहले लिखते थे। इधर नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी जोड़ना है और इधर के नंबर ऑफ कार्बन में ए एन ई जोड़ना है। तो इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने, एक, तो एक पे हो जाएंगे मेथ और क्या जोड़ना है ऑक्सी, तो यहाँ पे हो गई ये ऑक्सी, ये हो गया मेथॉक्सी।
और इधर के नंबर ऑफ कार्बन में ए एन ई जोड़ना है, तो इधर नंबर ऑफ कार्बन दो है तो यहाँ पे हो जाएंगे ईथ और इसके साथ जोड़ देना है ऑक्सी, इथॉक्सी। तो यहाँ पे इसका आईयूपैक नेम हो गया मिथॉक्सी इथेन। अब यहाँ पे कॉमन नेम लिखेंगे तो कॉमन नेम के लिए वहाँ पे दोनों तरफ एक जैसा था तो डाई का प्रयोग करते थे, अब यहाँ पर तो दोनों तरफ एक जैसा तो है नहीं, तो यहाँ पे इधर के भी नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल जोड़ेंगे और इधर के भी नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल। तो इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल जोड़ करके लिखना है, तो इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, एक, तो एक है तो यहाँ पे हो जाएंगे मेथ और यहाँ पे हो जाएंगे ये वाई एल, क्योंकि ऑक्सीजन से दोनों अलग अलग है तो दोनों को एक साथ अटैच्ड करके टोटल कार्बन का नाम, जैसे दो गो एगो तीन गो ऐसे जोड़ करके नाम हम लोग नहीं लिख सकते हैं क्योंकि दोनों कार्बन ऑक्सीजन से अलग अलग है। तो इधर एगो कार्बन है तो इसका हो गया मिथाइल और यहाँ पे दो गो कार्बन है तो इसके लिए यहाँ पे हो गया इथाइल। तो ये हो गया मिथाइल इथाइल और यहाँ पे ऑक्सीजन बच रहा है तो इस ऑक्सीजन के लिए हम लोग यहाँ पे लिखते हैं ईथर, क्योंकि ऑक्सीजन ही दर्शा रहा है ईथर को। तो इसका हो गया common name methyl ethyl ether. अब इसका हम लोग स्ट्रक्चर फार्मूला बना लेते हैं। तो स्ट्रक्चर फार्मूला भी सिंपल है। यहाँ पे स्ट्रक्चर फार्मूला के लिए आप लोग को इधर एक कार्बन है तो एक कार्बन लगाना है, फिर ऑक्सीजन है तो बॉन्ड ऑक्सीजन लगा देना है, फिर इधर दो कार्बन है तो यहाँ पे हम लोग दो कार्बन लगा लेंगे। इसके साथ हम लोग हाइड्रोजन तीन गो है तो तीन गो हाइड्रोजन लगा के बॉन्ड पूरा देंगे। इधर पांच गो हाइड्रोजन है तो पांच गो हाइड्रोजन लगा करके आवश्यकता के अनुसार हाइड्रोजन में कार्बन में आवश्यकता के अनुसार हाइड्रोजन लगा के सब में बॉन्ड पूरा देंगे। तो ये हो गया इसका बॉन्ड पूर गया। अब एक और बना करके हम इसमें दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक और हम लोग बना लेते हैं। यहाँ पे जैसे यहाँ पे जनरल फार्मूला है, जनरल फार्मूला है यहाँ पे C N H two N plus one bond O bond C N H two N plus one. इसमें एन बराबर हम रख लेते हैं कितना, इसमें एन बराबर हम रख लेते हैं दो और इसमें हम एन बराबर रख लेते हैं तीन। तो इसका जो मोलेक्यूलर फार्मूला बनेगा कैलकुलेशन करने के बाद, तो ये बन जाएंगे C two H five bond O bond और ये बन जाएंगे सी थ्री एच सेवन। तो इसका जब हम लोग आईयूपैक नेम लिखेंगे तो आईयूपैक नेम लिखने के लिए क्या होगा, इधर नंबर ऑफ कार्बन में ऑक्सी जोड़ते हैं तो इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, दो हैं, तो दो पे हो जाएंगे एथ और इसमें जोड़ देंगे ऑक्सी तो ये हो गए इथॉक्सी। इधर नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, इधर नंबर ऑफ कार्बन है तीन, तो तीन पे क्या हो जाते हैं, प्रोप होते हैं, तो यहाँ पे हो जाएंगे प्रोप और इसमें ए एन ई जोड़ना है तो यहाँ पे हो गया ए एन ई। तो इसका आईयूपैक नेम हो गया इथॉक्सी प्रोपेन। अब इसका कॉमन नेम लिखना है तो कॉमन नेम भी एकदम सिंपल है, इधर के नंबर ऑफ कार्बन में वाई एल जोड़ देंगे तो इधर के नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, दो, तो यहाँ पे हो जाएंगे दो पे हो जाएंगे एथ और वाई एल जोड़ देंगे हो गया इथाइल। इधर के नंबर ऑफ कार्बन में भी वाई एल जोड़ना है, तो इधर के नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, तीन है, तो तीन पे क्या होते हैं प्रोप, तो यहाँ पे हो जाएंगे प्रोप और इसमें जोड़ देंगे वाई एल, तो ये हो गया इथाइल प्रोपाइल। और उसके बाद यहाँ पे ऑक्सीजन बच रहा है तो ऑक्सीजन के लिए यहाँ पे लिख देंगे हम लोग ईथर। तो यहाँ पे इसका कॉमन नेम हो गया इथाइल प्रोपाइल ईथर। अब इसका है स्ट्रक्चर फार्मूला बनाना है, तो स्ट्रक्चर फार्मूला भी एकदम सिंपल है। इधर कितने कार्बन है, दो कार्बन है, तो इधर दो कार्बन लगा देंगे, बॉन्ड ओ बॉन्ड, फिर यहाँ पे बॉन्ड, फिर यहाँ पे तीन गो कार्बन लगा देंगे, तो यहाँ पे तीन कार्बन लगा दिए। अब यहाँ पे इधर सात गो हाइड्रोजन है, तो इसमें आवश्यकता के अनुसार से सभी के साथ चार बॉन्ड पूरना चाहिए, उसकी आवश्यकता के अनुसार से हाइड्रोजन लगा देंगे। इसमें दो गो बॉन्ड है तो एक यहाँ पे जोड़ दिए तीन, एक यहाँ पे जोड़ दिए चार, इसमें भी दो गो बॉन्ड है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे हो गए चार, तो तीन तीन छः एक सात गो हाइड्रोजन पुड़ गए। इधर पाँच गो हाइड्रोजन है तो इसमें लगा देंगे, इस ये वाले हाइड्रोजन में लग जाएंगे तीन गो, तो तीन गो एक चार गो, इसमें लग जाएंगे दो गो, तो यहाँ पे ये लग गए दो गो, टोटल मिला करके हो गया पाँच गो हाइड्रोजन और सभी कार्बन के साथ चार चार गो बॉन्ड पुर गया। तो इस तरीका से हम लोग जो ईथर होते हैं, ईथर के आईयूपैक नेम और कॉमन नेम को लिखते हैं। तो I hope आप लोग को बढ़िया से समझ में आ गया होगा कि ईथर में जो होते हैं, एक ईथर होते हैं सरल ईथर, और सरल ईथर में दोनों में अल्काइल समूह क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। और एक होते हैं मिश्रित ईथर, और मिश्रित ईथर में क्या होंगे, दोनों का अल्काइल समूह में जो कार्बन का मान है वो भिन्न भिन्न होंगे, और भिन्न भिन्न है कितना हो सकते हैं, लेकिन ये सममित जो होंगे सरल होंगे वो दोनों में अल्काइल समूह का जो कार्बन का मान होगा वह सेम ही होगा। तो अब इसमें आप लोग आगे नंबर ऑफ कार्बन रख करके एन का मान रख के रख करके आप लोग बना करके देख सकते हैं। तो I hope कि आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि इधर के आईयूपैक नेम कॉमन नेम कैसे लिखते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक कर दीजिए, और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।